एपिसोड सेवन की शुरुआत होती है 1896 में। ये तीनों मिलकर ब्रायन की कुंडली निकालते हैं, लेकिन उसे खरीदना मुश्किल था, इसलिए उनके इशारों पे चलने वाले प्रेसिडेंट को ब्रायन के अगेंस्ट खड़ा करते हैं, और वो था Ohio governor William McKinley. Carnegie, JD and Morgan उस वक्त के सबसे पावरफुल लोग थे। सिर्फ इन तीनों की कंबाइंड फॉर्च्यून की कीमत आज के हिसाब से होती है over three trillion dollars and undoubtedly अपनी इस फॉर्च्यून को इलेक्शन जीतने के लिए इस्तेमाल करने वाले थे। ये तीनों मिलकर मैकिनली को आज की कीमत से तकरीबन 20 मिलियन डॉलर्स देते हैं। इससे शायद आपको आइडिया आ गया होगा कि पॉलिटिकल पार्टीज का प्रचार के लिए पैसा आता कहाँ से है। अरे मेरी नहीं तो डॉक्टर विकास सर की जुबान ही सुन लीजिए।
लड़ती है तो इलेक्शन लड़ने के लिए पैसा कहाँ से मिलता है? कॉर्पोरेट हाउसेस से मिलता है, बड़े उद्यमियों से मिलता है। पर तो जग जाहिर सी बात है, अगर मोदी जी इलेक्शन लड़ेंगे तो अडानी कुछ तो हेल्प करेगा ना भाई, अडानी भी तो जिम्मेदार उसकी बनती ही है। और मान लीजिए अडानी ने कहा कि मोदी जी आप बहुत बढ़िया पीएम हैं, देश को ऐसे पीएम की जरूरत है। वो ये नहीं कहेगा कि मुझे ऐसे पीएम की जरूरत है, देश को ऐसे पीएम की जरूरत है, और इसलिए मैं आपकी पार्टी को इलेक्शन लड़ने के लिए एक हजार करोड़ रुपए का चंदा देना चाहता हूं। चंदा अब है तो चंदा ही, लेकिन इलेक्शन जीतने के बाद जब अडानी जी कहेंगे मोदी जी को कि मोदी जी कुछ मांग नहीं रहा हूं, वो तो मैंने देश की सेवा के लिए दिया था, पर ऐसा हो जाता तो ठीक रहता, थोड़ा देख ली दबाव।
तो इस तरह वोट्स वर्सेस नोट्स की जंग शुरू होती है and guess who will win the battle. Voting खत्म होने के बाद ये तीनों अपनी सांसें थाम कर बैठे थे, क्योंकि उनका एंड उनकी कंपनीज का फ्यूचर इलेक्शन पे डिपेंड करता था। एंड फाइनली थर्ड नवंबर 1896 को इलेक्शन के रिजल्ट्स डिक्लेयर होते हैं and the winner was William McKinley. McKinley की जीत ये कहावत साबित कर देती है कि he who has the gold make the rules. और इस तरह मैकिनली को अपनी जेब में रखकर तीनों अपने धंधे पे लगते हैं एंड उनकी कंपनी के प्रॉफिट्स आसमान की ऊंचाइयां छूने लगते हैं। लेकिन अब भी इन तीनों की एक दूसरे के साथ कंपटीशन खत्म नहीं हुई थी और जेडी इस तरह रेस में आगे निकलने के लिए अपना एक बोल्ड मूव चलता है by jumping into the steel business. Northern Minnesota में आयरन ओर की बहुत ही बड़ी खदान जेडी के हाथ लगती है, लेकिन जेडी को स्टील बिजनेस के बारे में कुछ ज़्यादा नॉलेज नहीं था। वो सिर्फ ये जानता था कि अगर स्टील का कोई किंग है तो वो है कार्नेगी, लेकिन वो उसे उसी की गेम में हराना चाहता था। तो जेडी कार्नेगी के कॉम्पिटिटर्स को बहुत ही कम दामों में आयरन ओर सप्लाई करने लगता है और धीरे-धीरे कार्नेगी के कस्टमर्स उसके हाथ से निकलते जाते हैं और इसके रिजल्ट्स कुछ ही महीनों में दिखने लगते हैं। जेडी अपना सेकंड बोल्ड मूव चलते हुए स्टील प्लांट बनाने का प्लान करता है और उधर कार्नेगी के पसीने छूटने लगते हैं। कार्नेगी डिटरमिन था कि उसके सर पे स्टील का ताज कोई नहीं छीन सकता और जेडी को स्टील बिजनेस से मीलों दूर करने के लिए वो उससे मीटिंग फिक्स करता है टू नेगोशिएट। लेकिन जेडी इतना भी डरपोक नहीं था। जानते हैं ना कैसे उसने स्कॉट एंड वेंडरबिल्ट को हराया था? अगर नहीं तो प्रीवियस एपिसोड जरूर देखें।
इस तरह दोनों शेरों का आमना सामना होता है और दोनों के बीच कई महीनों तक नेगोशिएशन चलता है। जेडी अच्छी तरह जानता था कि कार्नेगी को क्या चाहिए। बस ऐसा मान लीजिए कि कार्नेगी की गर्दन जेडी के हाथ में थी, तो जब तक कार्नेगी अच्छी ऑफर नहीं करता जेडी उसकी गर्दन नहीं छोड़ने वाला था। और नेगोशिएशन का ये रूल है कि अगर सामने वाले को आपकी वीकनेसेस पता चल गई है तो it's better to walk away from the negotiation, and if you don't तो समझ लीजिए कि डील बहुत बुरी होने वाली है। कार्नेगी को बस इतना पता था कि जेडी को स्टील बिजनेस से किसी भी तरह से दूर रखना है और इस चक्कर में वो जेडी से पूरी माइंस खरीद लेता है एंड रिटर्न में उसे स्टील बिजनेस से दूर रहने को बोलता है। But to your surprise JD कभी स्टील बिजनेस में इंटरेस्टेड था ही नहीं, वो तो बस कार्नेगी की वीकनेस के साथ खेल रहा था। सो द क्वेश्चन इज, ये पूरा नेगोशिएशन किस टाइप का था, विन विन और win lose? Let me know in the comment section. Morgan and JD Carnegie से ज्यादा अमीर तो नहीं था, but he was a powerful influencer in terms of economy, क्योंकि उसका पोर्टफोलियो बहुत ही डाइवर्स था एंड वो यूएसए की पूरी बैंकिंग सिस्टम को कंट्रोल करता था। मॉर्गन अपनी मॉर्गनाइजेशन टैक्टिक को अप्लाई करते हुए स्टील के सभी कंपेटिटर्स को खरीद कर स्टील की एक बड़ी कंपनी बनाना चाहता था, जो कार्नेगी नहीं कर पाया था। इस विजन को अचीव करने के लिए उसे सबसे पहले कार्नेगी को टेक ओवर करना था। वो जानता था कि कार्नेगी से सीधी उंगली से घी निकलने वाला नहीं है, इसलिए अपनी उंगली टेढ़ी करते हुए वो कार्नेगी के राइट हैंड चार्ली को अपनी ऑफिस में मीटिंग के लिए बुलाता है। बदले में उसे ऑफर करता है कि तू मेरी साइड हो ले, बदले में मैं तुझे स्टील कंपनी का प्रेसिडेंट बना दूंगा। तो शायद आपके माइंड में जो सवाल चल रहा होगा वही सवाल चार्ली उसे पूछता है कि कार्नेगी अपनी कंपनी क्यों बेचेगा। मॉर्गन कहता है हर चीज़ की एक कीमत होती है, बस आपको वो पता होनी चाहिए। और वो कीमत जानने के लिए चार्ली मॉर्गन का चमचा बनकर कार्नेगी से स्टील कंपनी की प्राइस पूछता है। कार्नेगी उसे एक कागज़ पे लिख कर देता है, चार्ली उसे ले जाकर मॉर्गन को देता है और इस तरह कार्नेगी उससे 480 मिलियन की आउटरेजियस प्राइस की डिमांड करता है। ये प्राइस उस वक्त के फेडरल गवर्नमेंट के बजट से भी ज़्यादा थी। मॉर्गन के कार्नेगी की डिमांड को एक्सेप्ट करते ही कार्नेगी उस वक्त वर्ल्ड का सबसे रिचेस्ट इंसान बन जाता है, जिसकी पर्सनल नेटवर्थ आज की कीमत से 310 बिलियन डॉलर्स थी। मॉर्गन अपने विजन को अचीव करते हुए अपनी कंपनी को नाम देता है यूएस स्टील, जो आने वाले 100 सालों तक स्टील बिजनेस को डोमिनेट करने वाली थी, जो आज भी यूएस में मौजूद है। मॉर्गन अपना ये विजन इसीलिए अचीव कर पाया क्योंकि उनका खरीदा हुआ प्रेसिडेंट व्हाइट हाउस में मौजूद था, लेकिन वो हर वक्त politics को कंट्रोल नहीं कर सकता था। और यहाँ उस इंसान की एंट्री होती है जो आने वाले वक्त में मॉर्गन एंड जेडी के साम्राज्य का तख्ता पलटने वाला था, और वो शख्स था थियोडोर रूजवेल्ट। रूजवेल्ट न्यूयॉर्क के एक अमीर परिवार से था, लेकिन वो जेडी एंड मॉर्गन की तरह अमीरों के रास्ते पे ना चलते हुए अपना अलग रास्ता बनाने वाला था। वो आर्मी में सर्विस देने के बाद अपने फ्रेंड के रिकमेंडेशन से न्यूयॉर्क में अपनी इमेज की वजह से न्यूयॉर्क का गवर्नर बन जाता है एंड वो न्यूयॉर्क में बिग बिजनेसेस पे लगाम लगाना शुरू करता है और इससे जेडी एंड मॉर्गन अलर्ट हो जाते हैं। रूजवेल्ट आर्मी का बंदा था, वो किसी भी अमीर के झांसे में नहीं आने वाला था और ना ही इजीली मैनिपुलेट होने वाला था। जेडी एंड मॉर्गन जानते थे कि रूजवेल्ट को खरीदना इतना आसान नहीं है, लेकिन वो उसे जितना बने उतना कमजोर बनाना चाहते थे by making him the vice president of the White House, क्योंकि उस वक्त वाइस प्रेसिडेंट को ज्यादा काम नहीं करना पड़ता था। इन दोनों को ज्यादा टेंशन नहीं था क्योंकि मैकिनली अब भी उनकी जेब में था, लेकिन उनका ये दाव उन पे ही बैकफायर करने वाला था क्योंकि मैकिनली के जेडी एंड मॉर्गन से रिलेशन लोगों को कुछ खास पसंद नहीं आ रहे थे। उस वक्त मॉर्गन की मोनोपोली से कई सारे वर्कर्स की जॉब चली गई थी। उसमें से एक वर्कर बदला लेने के लिए व्हाइट हाउस में घुसकर मैकिनली को गोली मारकर मर्डर कर देता है। मैकिनली के जाते ही मॉर्गन एंड जेडी का सबसे बड़ा दुश्मन व्हाइट हाउस का प्रेसिडेंट बनने वाला था और इस तरह रूजवेल्ट हर हाल में अपनी कंट्री को वफादार रहने की शपथ लेते हुए प्रेसिडेंट बन जाता है। वेल, शपथ लेना एक रिचुअल्स है, बट आई बिलीव कि सोल्जर की वफादारी उसकी देशभक्ति में दिखती ही है, उनके मुंह से बुलवाई नहीं जाती। रूजवेल्ट अपने अधूरे काम को पूरा करते हुए नायक मूवी के अनिल कपूर की तरह काम पे लगता है एंड बिजनेसेस कैपिटलिस्ट के अगेंस्ट कैंपेन शुरू करता है और पहला वार करता है मॉर्गन पे by taking down his rail roads. Morgan को फेडरल कोर्ट में घसीटा जाता है एंड इस तरह मॉर्गन की रेल रोड मोनोपोली का दी एंड हो जाता है। मॉर्गन के लिए ये बहुत ही बुरी हार थी एंड जेडी के लिए ये एक वार्निंग। रूजवेल्ट सेकंड टाइम भी प्रेसिडेंट बनता है एंड वो कई सारे बिग बिजनेसेस को टारगेट करता है। मॉर्गन एंड जेडी अपनी बढ़ती हुई उम्र के साथ अपने बिग बिजनेसेस को बचाने में लगते हैं, लेकिन जेडी इतनी जल्दी हार नहीं मानने वाला था। जिस एम्पायर को बनाने के लिए उसने अपनी पूरी लाइफ स्पेंड कर दी, उसे बचाने के लिए आखिरकार उसे कोर्ट का सामना करना ही पड़ता है और इसी के साथ एपिसोड सेवन का दी एंड होता है। कार्नेगी एंड जेडी ने अपने शुरुआती दिनों में एक दूसरे से अमीर होने की रेस लगाई थी एंड अपने आखिरी दिनों में अब वो एक और रेस लगाते हैं और वो रेस जानने के लिए मिलते हैं इस सीजन के लास्ट एपिसोड में।